आज है कथा का विश्राम दिवस साथ दिन आपने कथा श्रवन की और मैंने सुनाई ऐसा तो नहीं कहूंगी क्योंकि उससे फिर रिदे में आ जाता है वह गदे वाली कहाने हमारी पूजा हो रही है लेकिन एक इंस्टूमेंस बना करके एक वाद्य बना करके श्री ठाकुर जी वक्ता को अपना गान करवाते हैं लेकिन साथ दिन कोई अपना घर परिवार सब छूड के आता है समय देता है आपको तीन गंटे इतना बोलता है और विज्ञान ऐसा कहता है कि ज़्यादा बोलने से आयू कम होती है तो आपके लिए इतना बोलते हैं हम तो हमारी आयू मतलब अपना जीवन खत्रे में डालके आपके सामने बोलते तो कुछ तो बनता है ना लेना कुछ तो देना चाहिए ना आपको देना चाहिए नहीं कौन-कौन देगा चब शली बहुत-बहुत आवार आपका कम से कम हूं देना चाहिए वोत मागने के लिए आता है वोट दे दो पड़ने सारे हमें सपोर्ट करों यह करएंगे वह करेंगे कोई नेथा आता है तो वो आपसे वोट मांगता है पर मैं आपसे आपके जिन्रीन के कुछ खोट मंगने आई पर कोसमजते हैं एक है बु्राई कोई भी अंदर की बुरी आदत जो आप शिमत भागवत को मुझे भी क्या दोगे भागवत को दीजे भागवत को आप समर्पित करना चाहते अगर आपको अच्छा लगा हो तो मेरा कोई प्रेशर नहीं है अगर आपको लगा हो कि हां मैंने कथा को सुना मुझे कहीं कोई बात केटिगरीज हो सकती है किसी के अंदर इर्शा लोग किसी का खान पान गलत है हमारे पुझे स्वामी जी कहते हैं यो रिशी स्वामी रामदेव जी महराज कहते हैं कि सब लोग हम भारती रिशी पुत्र हैं रिशीयों की संतान है पर हम सुभई सुभई रिशी पुत्र होते शाम होते होते शीशी पुत्र बन जाते हैं और फिर तो ऐसी बीतर जाती है आदमी बड़ा अजीब सिग्रेट की पैकिट पेस पष्ट लिखा है कि ये आपको इट कॉस कैंसर एक आया वो दुकांदार से बुला तुने मुझे नकली वाली पैकिट दे दी वहला क्यूं वहले इस पे लिखा इसको खाने से जुकाम होता रहे मुझे तो कैंसर वाली चाहिए पता है सब पर फिर भी उसी में पढ़ना है ये कैंसर के लिए ये नहीं ये लिखना चाहिए मृत्यों के लिए लाबदायक है खाये जितना खाना पर फिर भी आदमी नहीं मानता फिर भी नही पर जिन्दिगी आपकी जीवन आपका जो करना है डू एज यू विश मेरा काम या किसी भी वक्ता का काम है बस आपसे प्राथना करना मानो न मानो खुशी आपकी हम तो यात्री है कल अपने घर जाएंगे आपको अच्छा लगा हो तो अपनी कोई भी ऐसी बुरी आदत हो तो उसको यहां कथा में समर्थ करके जाएंगे खास कर आज के समय में बढ़ रहा जो मान साहर है मुझे पता है आप सब कथा से जोड़े हैं तो जरूर बिलकुल आपका अहरशुद होगा प्किन्तु आपके बच्चे आपके इश्ट बित्र कोई हो इससे बड़ा पाप दुनिया में कोई नहीं हो सकता कि आप पशु को मार करके हिंसा करके उनको अपना आहार बनाए भगवान ने खाने की बहुत सारी चीज बनाई है खांडवी खाओ, ढुकला खाओ, गाठिया खाओ, और माराजी जलेबी, श्रीखंड, रसगुले, बस बस माराजी, माराजी माराजी की लिस्ट लंबी है तो गुजरातियों में कोई कमिया खाने की जितना खाना उतना खाओ इतनी अच्छी अच्छी वस्तु हैं, ये पेट को शम्शान बना के क्या फाइदा ये पेट रदय में पशु का आदमी जब हिंदू धर्म में काय जब किसी को अगनी दान देके आता तो आके नहता है, श्नान करता है तो अपने जीवन को शुद करें, आहार शुद्धी सत्व शुद्धी, आहार शुद्ध होगा, जीवन शुद्ध होगा आप हमारी चैनल को सबिस्क्राइब भी कर सकते हैं.